Hi guys, welcome to a brand new session of current affairs. आज की तारीख है 18 दिसंबर 2021। हमारे दो चैनल्स हैं, पिनेकल और फ्रंटियर आईएएस। और अगर अभी तक आपने इन चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं, S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। इन दोनों को विजिट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और ये सेशन दोनों चैनल्स पर सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स फ्रंटियर आईएएस और S S C G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि ICC men's player of the November month का पुरस्कार किसने जीता है, तो इसका सही जवाब था डेविड वार्नर। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन ने अपना संक्षिप्त नाम ए आई बी ए से बदलकर डैश कर दिया है, तो इसका सही जवाब था आई बी ए। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन देखो आज के सेशन के लिए, प्राइड, प्रेजुडिस और पेडेंट्री नामक पुस्तक किसने लिखी है, तो इसका सही जवाब है option number B Shashi Tharoor. तो पूर्व केंद्र मंत्री और लोकसभा सांसद डॉक्टर शशि थरूर की तेईसवीं पुस्तक प्राइड, प्रेजुडिस एंड पेडेंट्री का हैदराबाद तेलंगाना में विमोचन किया गया। इस पुस्तक में दस खंड यानी सेक्शंस हैं, जिनमें से प्रत्येक एक विशेष विषय जैसे आधुनिक भारतीय इतिहास, भारतीय राजनीति आदि के लिए समर्पित है। यहाँ तस्वीर में देखिए, उन्हें 2019 में उनकी पुस्तक एन एरा ऑफ डार्कनेस के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, रंजीता टेकचम किस खेल से संबंधित है? तो इसका सही जवाब है option number B football. Details यहाँ चेक कर लो। तो रंजीता टेकचम और उवेना फर्नांडिस को अगले साल भारत में जनवरी और फरवरी में होने वाले एएफसी एशिया कप के लिए मैच अधिकारी नियुक्त किया गया है। रंजीता को टूर्नामेंट में रेफरी, वहीं उवेना को एक सहायक रेफरी के तौर पर नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी 18 दिसंबर। तो प्रवासी और शरणार्थियों की सुरक्षा के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए 18 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस मनाया जाता है। इस वर्ष की थीम है harnessing the potential of human mobility. 4 December 2000 को संयुक्त राष्ट्र महासभा ने विश्व में प्रवासियों की बढ़ती संख्या को ध्यान में रखते हुए प्रतिवर्ष 18 दिसंबर को इस दिवस को मनाने की घोषणा की थी। 18 दिसंबर 1990 को संयुक्त राष्ट्र महासभा ने प्रवासी श्रमिकों के अधिकारों और उनके परिवार के सदस्यों के संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय अभिसमय अपनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के अध्यक्ष के रूप में किसने कार्यभार संभाला है? तो इसका सही जवाब है option number C M M Naravane. Details यहाँ चेक कर लो।
तो सेना प्रमुख जनरल एम एम नरवणे ने चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के अध्यक्ष के रूप में पदभार ग्रहण किया है, जिसमें तीन सेवा प्रमुख शामिल हैं। जनरल नरवणे ने तीनों सेनाओं के बीच तालमेल सुनिश्चित करने के लिए चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के अध्यक्ष के रूप में पदभार ग्रहण किया है। Chief of defence staff CDS के पद के निर्माण से पहले तीन सेवा प्रमुखों में सबसे वरिष्ठ चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के अध्यक्ष हुआ करते थे। ये पॉइंट हम सबको पता है कि भारत के पहले सीडीएस जनरल बिपिन रावत के 8 दिसंबर को तमिलनाडु के कुन्नूर जिले में भारतीय वायुसेना के M I seventeen V five helicopter दुर्घटना में मृत्यु हो गई। जनरल नरवणे को समिति के अध्यक्ष के रूप में पदभार दिया गया है क्योंकि वह तीनों सेना प्रमुखों में सबसे वरिष्ठ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किस भारतीय अमेरिकी गणितज्ञ को ऑपरेटर थ्योरी में फर्स्ट सिप्रिन फोएस प्राइज से सम्मानित किया गया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए निखिल श्रीवास्तव। तो भारतीय अमेरिकी गणितज्ञ निखिल श्रीवास्तव, जो कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय बार्कले में पढ़ाते हैं, को एडम मार्कस और डैनियल स्पिलमैन के साथ अमेरिकन मैथमेटिकल सोसाइटी द्वारा ऑपरेटर थ्योरी में प्रथम सिप्रियन फोएस पुरस्कार से सम्मानित किया गया। डैनियल स्पिलमैन कंप्यूटर साइंस के प्रोफेसर, सांख्यिकी और डेटा विज्ञान के प्रोफेसर और गणित के प्रोफेसर हैं। निखिल श्रीवास्तव इससे पहले 2014 में संयुक्त रूप से जॉर्ज पॉला पुरस्कार जीत चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, भारत ने हाल ही में किस देश के साथ डिजिटल मीडिया में सहयोग के लिए आशय पत्र पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका सही जवाब है option number B Vietnam. Details यहाँ देख लो। तो भारत और वियतनाम ने हाल ही में डिजिटल मीडिया के क्षेत्र में सहयोग करने के लिए एक आशय पत्र एलओआई पर हस्ताक्षर किए, जिससे दोनों देशों के बीच साझेदारी को और मजबूत करने का मार्ग प्रशस्त हुआ। सूचना एवं प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर और उनके वियतनामी समकक्ष गुएन मांग हंग ने उस दस्तावेज पर हस्ताक्षर किए जो डिजिटल मीडिया और सोशल नेटवर्क पर नीति और नियामक ढांचे की स्थापना में सूचना और अनुभव साझा करने की परिकल्पना करता है। एलओआई एक दस्तावेज है जो दो पक्षों की प्रारंभिक प्रतिबद्धता की घोषणा करता है, क्योंकि वे एक दूसरे के साथ एक व्यापक सौदा करते हैं। यह संभावित सौदे की मुख्य शर्तों को रेखांकित करता है। बात करें यहाँ पर वियतनाम की, तो इसकी कैपिटल है हनोई, करेंसी है वियतनामीज डोंग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने महिलाओं के लिए विवाह की कानूनी आयु 18 से बढ़ाकर डैश वर्ष करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए 21। डिटेल्स यहाँ देख लो। तो केंद्रीय मंत्रिमंडल ने महिलाओं के लिए विवाह की कानूनी उम्र 18 से बढ़ाकर 21 साल करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी। इस कदम से महिलाओं के विवाह की कानूनी उम्र पुरुषों के समान यानी 21 साल हो जाएगी। इस बदलाव को अमल में लाने के लिए विवाह की उम्र को नियंत्रित करने वाले व्यक्तिगत कानूनों जैसे बाल विवाह निषेध अधिनियम 2006, विशेष विवाह अधिनियम और हिंदू विवाह अधिनियम 1955 जैसे व्यक्तिगत कानूनों में संशोधन के लिए संसद में कानून पेश करने की आवश्यकता होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, राष्ट्रमंडल चैंपियनशिप में किस भारतीय भारोत्तोलक ने स्वर्ण पदक जीता है? तो इसका सही जवाब है option number A Purnima Pandey. तो भारतीय भारोत्तोलक पूर्णिमा पांडे ने राष्ट्रमंडल चैंपियनशिप में महिलाओं के प्लस 87 किलोग्राम वर्ग में स्वर्ण पदक के रास्ते में आठ राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाए। पूर्णिमा ने पोडियम के शीर्ष पर खड़े होने के लिए 229 किलोग्राम यानी 102 किलोग्राम प्लस 127 किलोग्राम उठाकर अगले साल राष्ट्रमंडल खेलों के लिए सीधे क्वालिफाई किया। पूर्णिमा ने आठ राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाए, दो स्नैच वर्ग में और तीन तीन क्लीन एंड जर्क और कुल श्रेणी में। लवप्रीत सिंह ने पुरुषों की 109 किलोग्राम स्पर्धा में 348 किलोग्राम यानी 161 किलोग्राम प्लस 187 किलोग्राम उठाकर रजत पदक जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, दुनिया की सबसे बड़ी ग्रीन हाइड्रोजन माइक्रोग्रिड परियोजना किस राज्य में स्थापित की जाएगी? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी आंध्र प्रदेश। तो भारत जल्द ही दुनिया की सबसे बड़ी ग्रीन हाइड्रोजन माइक्रोग्रिड परियोजना स्थापित करेगा। इसे सिम्हाद्री विशाखापत्तनम आंध्र प्रदेश में स्थापित किया जाएगा। यह भारत की पहली हरित हाइड्रोजन आधारित ऊर्जा भंडारण परियोजना होगी। इसकी स्थापना national thermal power corporation limited द्वारा की जाएगी। यह परियोजना 2070 तक कार्बन न्यूट्रल बनाने और लद्दाख को कार्बन न्यूट्रल क्षेत्र बनाने में भारत के दृष्टिकोण के अनुरूप है। इससे पहले एनटीपीसी ने तेलंगाना के रामागुंडम में भारत का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर संयंत्र चालू किया था। बात करें यहाँ पर आंध्र प्रदेश की, तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है Srisailam dam Krishna, Somasila dam Penna, Polavaram project Godavari. National parks में आता है Papikonda national park, Srisailam tiger reserve और Pulicat lake bird sanctuary. Andhra Pradesh की कैपिटल है अमरावती, सीएम है Y S Jagan Mohan Reddy, governor है बिस्वभूषण हरिश्चंदन। लास्ट क्वेश्चन देखो आज के सेशन के लिए। तो भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने 2021-23 के दौरान विदेशी उपग्रहों को लॉन्च करने के लिए कितने देशों के साथ छह समझौतों पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी चार। डिटेल्स यहाँ चेक कर लो। तो इसरो ने विदेशी उपग्रहों के प्रक्षेपण के लिए चार देशों के साथ छह करार पर हस्ताक्षर किए हैं। इससे 13.2 करोड़ यूरो की विदेशी मुद्रा प्राप्त होगी। इसरो ने अपने वाणिज्यिक इकाई न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड के माध्यम से वाणिज्यिक आधार पर ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान पीएसएलवी में अन्य देशों के उपग्रह प्रक्षेपित करता है। एनएसईएल ने वर्ष 2021-23 के दौरान पीएसएलवी द्वारा अंतरिक्ष में विदेशी उपग्रहों के प्रक्षेपण की खातिर चार देशों के ग्राहकों के साथ छह प्रक्षेपण सेवा करार पर हस्ताक्षर किए हैं। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विक समरी की। तो प्राइड, प्रेजुडिस और पेडेंट्री बुक शशि थरूर ने लिखी है। रंजीता टेकचम फुटबॉल से संबंधित है। इंटरनेशनल माइग्रेंट डे 18 दिसंबर को मनाया जाता है। चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के चेयरमैन बने हैं M M Naravane. Indian American mathematician Nikhil Srivastava को ऑपरेटर थ्योरी में फर्स्ट सिप्रियन फोइस प्राइज से सम्मानित किया गया है। इंडिया ने वियतनाम के साथ डिजिटल मीडिया के लिए एलओआई साइन किया।
यूनियन कैबिनेट ने विमेन की मैरिज के लिए लीगल एज को 18 से 21 साल कर दिया है। कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप में गोल्ड हासिल किया है पूर्णिमा पांडे ने। वर्ल्ड का largest green hydrogen microgrid project Andhra Pradesh में सेटअप किया जाएगा। और इसरो ने चार कंट्रीज के साथ फॉरेन सैटेलाइट्स लॉन्च करने के लिए छह एग्रीमेंट साइन किए हैं। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस कब मनाया जाता है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, प्राइड, प्रेजुडिस और पेडेंट्री नामक पुस्तक किसने लिखी है? इन दोनों क्वेश्चंस का आंसर आपको नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much.